नमस्कार मैं हूँ प्रभात और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्लैस दोस्तों जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले विडियो में बताया था कि बिहार में शेयद मुस्ताक अली ट्रोफी के जो ट्राइल मुकाबले चल रहे हैं वो बारिस के वज़े से रद हो सकते हैं हुआ भी विल्कुल वैसा ही दोस्तों और बारिस के कारण इन मुकाबलों को आखिर कार रद कर दिया गया है गाइस हम सभी जानते हैं कि बहुत ही कम ट्राइल मैचेज हो पाएं ऐसे में प्रेस नोटता है कि आखिर अब बिहार क्रिक्ट एसोसियेशन किस आधार पर और किन प्लियर्स को मुस्ताक अली टीम में सामिल करेगा तो इस बारे में वीडियो में आगे बात करेंगी दोस्तों अगर आप भी एक कमाल की क्रिक्ट लीग खेलना चाहते हैं मुस्ताक अली की टीम बनाने के दौरान सेलेक्टर्स की नजरे उन खिलारियों पर जरूर होंगी जिन्होंने जो ही कुछ एकादा मैच हुआ ट्राइल मैचेज हुए उसमें बहुती बर्या परदर्शन किया इस आधार पर देखें तो ट्राइल मैचेज से इन खिलारियों का चुना जाना लगभग तैमाना जा रहा है ये प्लेयर्स कुछ इस प्रकार हैं विश्वजीत गोपाला इन्होंने एक अर्द सतक जरा साकी बुलगानी इन्होंने भी एक फिफ्टी जरा वहीं विजय वत्स ने भी एक अर्द सतक लगाया था तो दोस्तों इन तीन बैट्समेन को जरूर से जगह मिलने वाला है इस बात की पूरी शंभावना है वहीं गिंदवाजों में दोस्तों हिमानसु सिंग इन्होंने छे विकट चटकाया था इनको भी टीम में जरूर से जगह दी जाएगी तो यह चार खिलारी दोस्तों इन ट्राइल मैचेज के बाद टीम में निस्चित ही अपना जो स्थान है उसे डिजर्व कर रहे हैं दोस्तों इन चार खिलारी ओं को ट्राइल मैचेज के बेहतर प्रदर्शन के आधार पर टीम में सामिल किया जा सकता है वहीं बांकी के ये प्लियर्स टीम में जगह हासिल करेंगे जिन्होंने बिहार के लिए बीते समय में बहुत ही सांदार प्रदर्शन किया है बाबुल क दोस्तों अगर आप इस वीडियो के एंड में आपको वीडियो सजेस्ट हो जाएगी तो आप उसे भी जरूर से देख लेना गाइस अगर आपको वीडियो अची लगी हो तो इसे लाइक कर लेना और दोस्तों जैसे ही टीम अनॉन्स होती है मैं आपको इंस्ताग्राम पे दोस्तों अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हों तो हमें सब्सक्राइब कर लेना और बिल आइकॉन को और पर सेलेक्ट करना बिलकुल भी मत बूलना मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइन बी सेफ एन लव यू आप